दोस्तों, अमेरिका की बहुत पहले समय से यह नीति रही है कि अमेरिका ऐन मौके पर ही धोखा देता है, पर भारत भी इस बात को जानता है और अभी आप सभी को मालूम ही है कि चाइना के सैनिकों का एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें वो भारत के क्षेत्र के अंदर देखे जा रहे हैं, यानी इस समय चीन और भारत का विवाद फिर से गर्मा चुका है और इसी बीच अमेरिका से ऐसी खबरें आ रही हैं कि अमेरिका ने भारत को इकतीस M Q nine Reaper drone देने से मना कर दिया है। हालांकि इस खबर की अभी तक कोई पुख्ता जानकारी नहीं है, जब तक कि अमेरिका यह कंफर्म नहीं कर देता कि भारत को हम यह ड्रोन देंगे या फिर नहीं देंगे, क्योंकि इस डील को लेकर अमेरिका का जो हमारे यहाँ पर दूतावास है उसके प्रवक्ता की तरफ से जो बयान आया है वो भी काफी ज्यादा नापा तुला है और इस बयान में यह क्लियर नहीं हो पाया है कि यह डील अमेरिका ने तोड़ दी है या फिर यह डील आगे बढ़ेगी। इसके अलावा पश्चिमी देशों की मीडिया की तरफ से यह खबर भी फैला दी गई है कि भारत अब रूस के साथ वैसी दोस्ती नहीं रखेगा, क्योंकि रूस से भारत हथियार लेगा नहीं, जिसके कारण से रूस से अब भारत धीरे-धीरे करके दूर होता जाएगा और पश्चिमी देशों के साथ भारत की दोस्ती बढ़ेगी। परंतु इस सब पूरे ब्लंडर के बीच में रशिया की तरफ से एक बड़ा बयान आया है जो कि रूस और भारत की दोस्ती का प्रतीक है। दरअसल रूस के जो उप विदेश मंत्री हैं एंड्री रुडेंको जी, उन्होंने पश्चिमी देशों की मीडिया के बयान को खारिज करते हुए कहा कि भारत अभी भी हमारा अच्छा दोस्त है और भारत अभी भी हमारे साथ रक्षा संबंध स्थापित करना चाहता है। पश्चिमी देशों ने यह खबर इसलिए फैलाई है ताकि भारत रूस से दूर हो जाए और रूस और भारत की दोस्ती पहले जैसी ना रहे। भारत आज भी हमारे साथ कई प्रकार के रक्षा समझौते करने को तैयार है, परंतु पेमेंट के इशू के चलते अभी समझौते हो नहीं पा रहे हैं, परंतु आगे चलकर इसका रास्ता अवश्य निकलेगा। हालांकि आप सभी को क्या लगता है इस टॉपिक के ऊपर, और इस समय जो अमेरिका है वो क्या भारत का अच्छा भागीदार बन रहा है या फिर हमारा पुराना दोस्त रूस ही भारत के लिए अच्छा मित्र है? कमेंट बॉक्स में फिर आप दीजिएगा। वीडियो।